आज मौसम तो भाई साप लग रहा है एक नमबर लग रहा है बाकी यार फिलाल आज चाकरू ये समझ में नहीं आ रहा है मौसम तो बढ़िया हो रहा है एक सेकंड ये कोन आ गया भाई अपनी घर पर आज आज आई थिंक ये मेरे दोस्त हैं और भाई रमन क्या आ न तेरे ठीक है भाई ठीक है मैं बात करता हूँ उससे यार क्या हो गया पता नहीं उसका बाकी यार ये बोला है भाई सेरू कल इसके घर पर आके रोने लग गया मतलब ये रहा भाई अपना कुता जो कि कल इसके घर पर चले गया था और रोने लग गया क्योंकि इसका कोई दोस्त नहीं है भाई तो क्या करूँ यार इसके लिए भाई एक डॉग लेके आते हैं आज डॉग का स्कूल यहां से तो बहुत जादा दूर है तो मुझे वहां से इसके लिए एक नया कुता लाना पड़ेगा भाई जो कि इसका भाई होगा भाई फिलाल चलते हैं जल्दी से बाकि यार फिलाल भाई ये तबी रो रहा है क्योंकि इसके पास कोई भी दोस्त नहीं है तो एक काम करते हैं आज इसके लिए लेके आते हैं एक दोस्त तो मे बहुती ज़्यादा दूर है हलाकि मैं पैदल तो नहीं जा सकता तो मुझे किसी की गाड़ी चूरी करनी पड़ेगी एक काम करता हूँ भाई यही वाली गाड़ी लेके चलते हैं जल्दी से और भाई आज तो सेरू को भी मज़ा आने वाला है क्योंकि उसका भाई आ रहा है उसके गर पहे एक नया लिटल डॉग भाई जो की बहुती ज़्यादा मज़ा आने वाला है उसे आज जिसके बाद से भाई उसका भी कोई ना कोई दोस्त हो जाएगा यार और वो भी भाई मतलब मज़े से भाई उसके साथ खेल सकता है बागी फिलाल तो मैं जा रहा हूँ भाई सोरूम पर क्योंकि भाई सोरूम से गाड़ी लेते हैं ये गाड़ी बहुती ज़्यादा खटा रहा हुरी है देख रहे हो यह वाली बाइक से ही लग रही है भाई इसको मौडिफाय करा लेंगे जिसके बाद से आई थिंक से बेटर लगेगी और हम सेरू के लिए एक नया कुता लेके आ जाएंगे जल्दे से चलते हैं यह रही भाई अपनी बाइक ठीका ठीका स्वागत किया जा रहा है भाई हमारा जो की बहुत ही अच्छी बात है बागी फिलाल तो मैं इसको लेके जाने वाला हूँ भाई I think मुझे से सोरूरूम से पहले अपनी दोस्त की गैराज पे लेके जाना चाहिए क्योंकि फिलाल तो भाई यह बाइक भी एक नमबर की अच्छी नहीं लग रही है मतलता वैसे त तो देखेंगे भाई कोई कम पैसे का कुटा मिलेगा या नहीं मिलेगा बागी यार फिलाल तो भाई मैं यहां पर आ चुका हूँ हाला कि भाई आच पुलिस नहीं पड़ी मेरे पीछे और बताओ फिलाल तो यार मैं आ चुका हूँ भाई अपने दोस्त की गैराज पे इस इसको भाई जल्दी से मोडिफाय कराते हैं क्योंकि यह बहुत दिनों से भाई ऐसी बाई हो चुकी है मैं इसको दो दिन से चला रहा हूँ बड़ भाई ये गाड़ी में बहुत ही ज्यादा दिक्कत आ रही है फिलाल तो इसे मोडिफाय कराते हैं जल्दी से कौन सा कलर ये वाला सही लग रहा है एक रंखलों टैयर से जालॡ । जो कमोरण वाका है , ये वाला देते लिए इसैंज पसी धू factors बड़ी भाई साब कोई बोल सकता है भाई इस फ्लेंडर थी ये सूपर बाइक बन चुकी है फिलाल चलो वाई फिलाल गाड़ी का फौग में रेड इस अगने वाला हूँ ग्रीन भी सही लग रहा है वैसे बट रेड भाई रेड से मैचिंग हो जाएगी ये वाला सही लग र और हवा में चल रही है ये एक सेकेंड तुम्हें दिखाता हूँ अभी ये देखो भाई रोड से थोड़ा सा उपर दिखरी होगी तुम्हें ये देखो भाई बाकि गाड़ी एक नंबर रेडी हो चुकी है फिलाल इसे लेके चलते हैं चल्दी से कुत्तों के स्कूल में जो क पीछे की साइड है जहां से मुझे भाई एक डॉग पर्चेस करना है जो कि हमारे सेरू का दोस्त होगा I think मुझे वाइट कलर में लेना चाहिए क्योंकि ब्लैक तो सेरू ही है और अगर दोनों सेम होगे तो पहचानने में भी दिक्कत होगी तो एक काम करते हैं भाई वाइ पर अपने डॉग को लेके आ जाओंगा और तुम वहीं से ले सकते हो बागी पैसे वैसे की डील हमारी रात कोई हो गई थी तो भाई यहीं आसपास आया होगा और ढूड़ना पड़ेगा बस एक सेकेंड भाई इधर की साइड था गया मेरे हिसाब से मुझे तो इधर की सा होगा भाई एक नंबर लग रहा है इसको लेके चलते हैं जल्दी से बागी मैंने यह ट्रक में लोट तो कर दिया है भाई क्योंकि बाइक में नहीं आपाएगा भाई अभी बच्चा है वो फिलाल यह घर पर हमारे छोड़ देगा हम चलते हैं अपने घर पर जल्दी से और सेड़्ीट और सीधे हम पहुच गे यह क्या होगे भ्याई अब यार गाड़ी इल्टी हो गई और मैं जमीन के नीचे चले गिया भाई साब यह क्या होगे यह क्या हुचिंद भाई यह एक सेकंडrd भाई मेरे गगो समझ नहीँ हा रहे क्या होग यह मुझे उतरना पड़े एक सेकंड अब देखता हूँ क्या हो कि भाई ये बाइक तो चली गई फिलाल मैं घर पर आ चुका हूँ और अब दिखाता हूँ मैं तुम्हें सेरू और डॉक को ये देखो भाई दोनों लोग खुझ और रखें एक नमबर दोनों साथ में रहेंगे बागी फिलाल तो भाई